हेलो एव्रिवान वेलकम टो एग्जाइडमी रीडिफाइनिग एडुकेशन मेरा नाम है प्रभाश कुमार और मैं आपको पढ़ा रहा हूँ यूपेश्वी मैथमेटिक्स ऑप्शनल अपसे हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं एक और बहतरीन सा कोर्स जिसका नाम है ordinary differential equations short में हम लोग इसको ODEs बोलता है यह सब कुछ-कुछ topics के नाम दिये वे हैं वैसे आपको पता है कि यह सब हम लोग वैसे religiously follow नहीं करते क्योंकि आपको पता है कि अगर हम लोग ऐसे one by one by one by one इसमें follow करना शुरू किये ना इधर के रहेंगे ना उधर के रहेंगे आपको प क्योंकि मैंने आपको बताया कि बहुत सारे topics hidden है इसमें चुपे वे हैं उसे हम जो हम लक्चर continue करेंगे तो आपको पता चलेगा mention नहीं रहते हैं वो सब लेकिन by default उनके according वो समझ लेते हैं कि आप समझ गए हो बस समझ जाओ ठीक है तो थोड़ा सा miss number यह problem होता है लेकिन द से formulate करना होता है equations of first order first degree यह order क्या होता है यह degree क्या होता है उसमें से first order वाले पढ़ने हैं first degree वाले पढ़ने है equations कैसे equations ordinary differential equations फिर integrating factor क्या होता है फिर orthogonal trajectory का concept चाहिए फिर equations of first order but not of first degree order first होने चाहिए लेकिन degree एक से अधिक हो सकता है clear arts equation है singular solution है second and higher order linear equations complementary function particular integral general solution second order linear equations with variable coefficients Euler-Kauchy equation variation of parameters lapless and inverse lapless देखो यहाँ पर दे दिया दुमको lapless और inverse lapless और इन्वर्स lapless और उसका application to initial value problems इसको हमलों calculus में पढ़ रहे हैं पढ़ चुके हैं lapless को lapless को पढ़ने का purpose ही था कि सिर्फ और differential equation solve नहीं करना हम लोग integration solve करना भी सीखे थे ना तो इसी लिए हम calculus में बता दिये ताकि आपको lapless नाम का एक हतियार मिल जाए जिसके कारण से आप बहुत सारी ऐसे problems को भी solve कर सकें जो आप solve नहीं कर पा रहे थे जहां जहां जो application लगे solution solve करने का भी यूज करेंगे अब इस लैपलेस का अप OD के लिए नहीं कर सकते हैं पीडी के लिए यूज कर सकते हैं वह एक टूल है बेसिकली transformation आप सीख चुक है तो यह सब topics हैं obviously यह सारे topics को तो पढ़ेंगे इसके साथ सांस जो जो topics hidden हैं छुपे हुए हैं नजर नहीं आ जाता है step by step आपको cd पे चड़ाया जाता है इसके letter पे नहीं नहीं तो आपको ठेका जाता है कि हाँ बेटा बिना ABCD जाने तुम sentence लिख दो वह हम नहीं करते हैं आपको पता है कि हमारा target कौन है target कौन है हमारा बताइए बताइए average और below average students अगर आप अबब average भी हो तो कृपिया करके प्रभू आपको lecture boring लग सकता है warning एक वैधानिक चेतावनी तो आप खिसक सकते हैं या अपना practice करके अपना time save कर सकते हैं आपका time हो सकता है कि खराब कर दूँ मैं मैं warning दे दिया फिर ब average students है ना उनको नीचे से उपर उठाया जाए एक छोटी सी contribution towards society ordinary differential equations में हम लोग ये सारे topics पढ़ेंगे इसके भी कितने कितने notebook बनाने आपको दो दोनों मोटे मोटे copy बनाने है पहला में आप लिखोगे concepts lectures का class notes और दूसरे में इसका questions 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 और सिर्फ questions प्लेलिस्ट वगर आपको सब कुछ clear है अगर आप नए हो तो description box में जा करके लहराओ वहाँ पे देखो एक whatsapp group का link दिया होगा add हो जाओ और playlist पे आप click करके देख सकते हो बहुत सारे courses जो है वो आपको मिल सकते हैं playlist में जा करके मैंने आपको बताया तीन level में हम लोग preparation करते हैं पहला foundation level जिसको हम लोग tier 1 बोलते हैं दूसरा question level जिसमें हम लोग numericals को solve करते हैं varieties of questions को solve करते हैं और तीसरा theorems जिस जिस chapter से जहां-जहां जो जो चीज theorem समें जरुत पड़ेगी वो सारे theorems को हम लोग याद करेंगे उसका proof सीखेंगे ठीक है जो theorem समें याद करने की रटने की जरुत पड़ेगी वो मैं बता दूगा क्या रटना है जिसको समझ करके आपको proof करने की जरुत पड़ेगी वो सब चीज भी करेंगे ठ A to Z कहानी समाप्त मिलते हैं आप से अगले लेक्चर में मतलब पहला लेक्चर जो होगा ordinary differential equations का तब तक अपना ख्याल रखिए मस्ती करिए बबारी